हाँ जी गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, हेलो, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा rights of juvenile under the national charter for children 2013। देखिए, सबसे पहले हमें जुवनाइल का मतलब समझना ज़रूरी है। जुवनाइल का मतलब है कोई मेल या फीमेल बच्चा जो कि अंडर the age of 18 है, उसे हम जुवनाइल कहते हैं। सबसे पहली कंडीशन ये है कि वो अंडर the 18 होना चाहिए और दोनों मेल एंड फीमेल होने चाहिए। They are child, they are juvenile under this act. अब देखिए, अगर बात करें चाइल्ड पॉपुलेशन की, तो देखिए इंडिया की ऑल ओवर the world अगर कंपेयर करें तो इंडिया की लार्जेस्ट चाइल्ड पॉपुलेशन है। और जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ये गारंटी करता है कि भी, गारंटी देता है कि भी जो फंडामेंटल राइट्स हैं ये अवेल होंगे सभी चिल्ड्रंस को इन द कंट्री। एंड जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ये एम्पावर करता है स्टेट को कि वो स्पेशल प्रोविजन बनाए फॉर चिल्ड्रंस, ठीक है, बच्चों के लिए वो स्पेशल प्रोविजंस बनाए, लॉ बनाए। अब जो directive principle of state policy है ये गाइड करती है स्टेट को कि भी वो सिक्योर, जो स्टेट है वो सिक्योर कर सके चिल्ड्रन को from any kind of abuse and ensure करे कि भी जो चिल्ड्रन है उसको प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज एंड फैसिलिटीज दी जा रही है ताकि वो डेवलप हो सके एक हेल्दीली कंडीशंस के अंदर with condition to freedom and dignity. देखिए, अगर बच्चे के पास फ्रीडम होगी एंड डिग्निटी होगी, मतलब फ्रीडम का मतलब तो आप जानते हैं कि भी आज़ादी, किसी भी चीज़ की काम करने की आज़ादी, और वो मान सम्मान के साथ उस काम को कर सके तो ही वो जो बच्चा है वो डेवलप हो सका है, हो सकता है हेल्दीली सोसाइटी के अंदर, फैमिली के अंदर, नेशन के अंदर। और जो ये जो directive principle of state policies हैं जो ये गाइड करती है स्टेट को, इसमें ये भी कहा गया है कि भी जो स्टेट है ये इंश्योर करेगा कि भी जो बच्चा है, जो बच्चे का चाइल्डहुड है, इसे प्रोटेक्ट किया जाए from any kind of exploitation. So जो ये नेशनल चार्टर फॉर चिल्ड्रन 2013 था, इसको जो इंटेंशन थी कि भी इसको, इसकी जो इंटेंशन थी अडॉप्ट करने की, यही थी कि भी जो चिल्ड्रन हैं इनके इनहेरेंट राइट्स को सिक्योर किया जा सके और जो चिल्ड्रन हैं इंजॉय कर सके एक हेल्दी एंड हैप्पी चाइल्डहुड को। और हम ये भी पता लगा सकें इस चार्टर के थ्रू कि भी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो एक healthy growth and development of children को कहीं ना कहीं रोक रही है, और सोसाइटी में अवेयरनेस क्रिएट करें ताकि प्रोटेक्शन कर, कर सकें चिल्ड्रन की from all kind of abuse, ताकि जो बच्चा है उसको किसी तरह की अब्यूज़, अब्यूज़ ना सहना पड़े और, और वो डेवलप हो सके फैमिली, सोसाइटी या नेशन के अंदर और नेशन को आगे बढ़ाने में साथ दे आने वाले टाइम के अंदर। सो, यहाँ पर जो मेन सिचुएशन है कि भी देखा जाए कि भी इस एक्ट को क्यों अडॉप्ट किया गया था, इसीलिए अडॉप्ट किया गया था ताकि हम बच्चों के राइट्स को सिक्योर कर सके, उनका अब्यूज़ ना हो एंड उनको किसी तरह की एक्सप्लॉयटेशन ना हो, सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस दी जाए, क्रिएट करी जाए, नेशन के अंदर पूरे नेशन के अंदर अवेयरनेस क्रिएट की जाए और फैमिलीज़ के अंदर भी अवेयरनेस क्रिएट करी जाए। देखिए, हर एक चाइल्ड के पास ये universal, inalienable and indivisible human rights हैं। इनको कोई आपसे छीन नहीं सकता इन ह्यूमन राइट्स को। ये जो ह्यूमन राइट्स हैं ये आपको और देशों में, अगर मान लीजिए आप इंडिया में हैं तो इंडिया में तो छोड़ो, आपको अगर आप यूएसए में भी जा रहे हैं तो भी ये ह्यूमन राइट्स आपके ऊपर लागू होंगे। ये ह्यूमन राइट्स आपको अवेल हैं, आप ह्यूमन राइट्स को अपने एंजॉय कर सकते हैं। और जो राइट है चिल्ड्रन के, ये जो राइट्स हैं चिल्ड्रन के वो इंटर रिलेटेड हैं, इंटरडिपेंडेंट हैं एंड ये इक्वली जरूरी हैं for the wellbeing and dignity of a child. कि भी ये सारे के सारे एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। ये नहीं है कि भी चल चार अधिकार तू आज यूज कर ले और जब तू सोलह का होगा तो आठ अधिकार और यूज कर लियो, ऐसी चीजें नहीं है। ये जो चीजें हैं, ये जो राइट्स हैं, ये इंटर रिलेटेड हैं एक दूसरे से, इंटरडिपेंडेंट हैं एंड इक्वली ये किस चीज के लिए हैं, ये हैं for the wellbeing and dignity of a child के लिए। अब जो चाइल्ड है इसके पास राइट है right to life. Right to life का मतलब मान भरी जिंदगी जी सके अधिकार के साथ, उसके पास स्वच्छ पानी पीने का पानी है, उसके पास एक अच्छा एनवायरनमेंट है आसपास उसके रहने का, ठीक है, उसको अच्छा फूड मिल रहा है, माल न्यूट्रिशन से नहीं मर रहा है वो, उसकी फैमिली उसको समझ रही है, तो ये चीजें। राइट टू सर्वाइवल, अब भाई बच्चा बीमार है और उसके पास हॉस्पिटल आसपास नहीं, उसके पास हॉस्पिटल की फैसिलिटीज नहीं है, वो अवेल नहीं कर सकता हॉस्पिटल की फैसिलिटीज को, तो वो वहाँ पर उसके पास राइट टू सर्वाइवल भी है कि भी वो हॉस्पिटल में जाके अपने आप को मतलब चेकअप करवा सकता है, अपना अपनी डोसेज ले सकता है, दवाई वगैरह ले सकता है, तो वो राइट टू सर्वाइवल में आ गया। या फिर राइट टू सर्वाइवल में हम ये भी कह सकते हैं कि भी जीने का अधिकार जिसे हम कह देते हैं। कई बार क्या होता है कि भी हम सर्वाइव ही नहीं कर पाते। मेन रीज़न क्या है सोसाइटी के अंदर सर्वाइव ना कर पाने का बच्चों पे, कुछ बच्चे पैदा होते ही मर जाते हैं या कुछ बच्चे कुछ समय बाद मर जाते हैं, तो वो सर्वाइव कैसे नहीं कर पाते, क्योंकि उनको प्रॉपर फूड, पानी, health care system, education system नहीं मिल रहा है। डेवलपमेंट हो बच्चे की प्रॉपर एजुकेशन उसे मिले, right to development, right to education. अब डेवलपमेंट कैसे होगी? डेवलपमेंट भी अगर अच्छा एनवायरनमेंट होगा, उसके आसपास अच्छा पानी मिल रहा है, अच्छा फूड मिल रहा है, अच्छी एजुकेशन मिल रही है, अच्छा हेल्थ केयर सिस्टम है, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरे देश के अंदर, उसको उसको उस चीज़ को देखकर एक पॉजिटिव वाइब आ रही है बच्चे को भी, हाँ यार मैं भी डेवलप हो सकता हूँ जैसे ये चीज़ें डेवलप हो। राइट टू एजुकेशन होना चाहिए। अब हर एक बच्चे के पास राइट टू एजुकेशन है, वो बच्चा अगर चाहता है, माँ बाप की सबसे पहली जिम्मेवारी ये बनती है कि भी काम धंधे पर लगाने से पहले उसको एजुकेट किया जाए बच्चे को। और सरकार की तरफ से भी बहुत तरह की मुहिम चलाई जाती है जहां पर आप फ्री एजुकेशन ले सकते हैं, स्कॉलरशिप्स वगैरह मिलती है जैसे बच्चों के लिए कि भी आप स्कॉलरशिप लेके भी पढ़ सकते हैं। ऐसे राइट टू प्रोटेक्शन हो गया।
राइट टू प्रोटेक्शन में ऐसा है कि भी देखिए अब बच्चा है, अगर उसको अब्यूज़ किया जा रहा है फैमिली के अंदर, मान लीजिए उसको वर्बल अब्यूज़ किया जा रहा है या फिजिकल अब्यूज़ किया जा रहा है या सोसाइटी के अंदर उसको बुली किया जा रहा है, उसको मतलब you know उसको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है on the basis of their caste, religion, race, तो यहाँ पर जो ये चीज़ें हैं तो ये इन चीज़ों से प्रोटेक्शन होनी चाहिए उसकी। एंड पार्टिसिपेशन की अगर बात करें, देखिए बच्चे को मान लीजिए वो किसी भी इंस्टीट्यूशन के अंदर, स्कूल के अंदर, ट्यूशन सेंटर के ऊपर पढ़ रहा है, तो वहाँ पर उसकी एक प्रॉपर पार्टिसिपेशन भी होनी चाहिए हर तरह की करिकुलर एक्टिविटीज़ के अंदर। अब यहाँ पर आ जाता है right to life and survival and development goes beyond the physical existence. देखिए फिजिकल एग्जिस्टेंस से भी ये आगे जाती हैं, ठीक है, जो ये right to life and survival है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि राइट टू आइडेंटिटी, उस बच्चे की आइडेंटिटी भी होनी चाहिए सोसाइटी के अंदर एंड नेशनलिटी भी होनी चाहिए उसको। ये तो पता, मान लीजिए अब राइट टू आइडेंटिटी, देखिए कई लोग ऐसे भी हैं, कई बच्चे ऐसे लावारिस घूम रहे होते हैं, उनको पता ही नहीं होता उनकी आइडेंटिटी क्या है, उनका नेशन नेशनलिटी क्या है। तो देखिए आइडेंटिटी तो जैसे अब मेरे पास है, अब मेरे को, मेरे को मैं आइडेंटिफाई कैसे करता हूँ अपने आप को, मान लीजिए मेरे माता पिता हैं तो उनके थ्रू मैं अपने आप को आइडेंटिफाई करता हूँ कि भी my name is Gurjant Singh and my father name is am son of Sarmukh Singh. तो ऐसे बातें आती हैं जैसे हम बताते हैं, तो हम आइडेंटिफाई कैसे कर रहे हैं खुद को ऐसे। अब मान लीजिए मेरे पेरेंट्स ही नहीं है तो फिर मैं कैसे आइडेंटिफाई करूँगा खुद को, तो फिर मेरे को जो है ये आ, आ, आश्रम होते हैं जहाँ पर बच्चों को रखा जाता है, बाल आश्रम जिसे कह देते हैं, अडॉप्शन सेंटर कह देते हैं, जहाँ पर बच्चों का देखभाल की जाती है, वहाँ पर इनको आइडेंटिटी दी जाती है, इनको नेशनलिटी भी दी जाती है कि भी कौन से देश के हैं ये। तो जैसे आपका आपको पासपोर्ट मिलता है या आपका जैसे आधार कार्ड है उसके ऊपर आपकी नेशनलिटी लिखी हुई है ना, indian. मान लीजिए अब सरकार कह रही है इसके मम्मी पापा नहीं है तो इसको रेफ्यूजी बना दो, वो बेचारा ना इधर का ना उधर का, ना वो पाकिस्तान का है ना बांग्लादेश का है ना नेपाल का है ना भूटान का है, उसको पता ही नहीं लग रहा, तो उसके पास कोई नेशनलिटी नहीं है तो वो कहीं जा नहीं सकता, आ नहीं सकता। अब नेशनलिटी नहीं है तो आइडेंटिटी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये राइट हैं बच्चे के पास, बच्चे को दिए जाएँगे सरकार द्वारा। इस चीज़ को देखा जाएगा कि भी अगर हमारे स्टेट के अंदर कोई बच्चा है, अगर वो लावारिस फिर रहा है तो उसको एक आइडेंटिटी दी जाए और उसको एक नेशनलिटी दी जाए कि भी कौन से देश का है ये, हम इसे अडॉप्ट करते हैं, ये इंडिया का है, इसको हमने ऐसे स्टेट में पाया गया था, तो वो वाली चीज़ें हैं। Mental, emotional, cognitive, social and cultural development of child is to be addressed totally. देखिए, देखिए जो मेंटल हेल्थ है बच्चे की, जो इमोशनल हेल्थ है और जो उसके आइडियाज़ हैं, जो सोशल एंड कल्चरल डेवलपमेंट है चाइल्ड की, उसे भी एड्रेस किया जाएगा टोटलिटी के अंदर, मतलब प्योरली पूरी तरीके से किया जाएगा। ये नहीं है कि भी आ, ठीक है ठीक है मेंटल से अरे क्या हो गया तुम्हारे को छोटी सी चीज़ों से। मान लीजिए बच्चे को अगर पेपर का स्ट्रेस है तो वो समझना चाह रहा है, उसका मेंटल लेवल इतना नहीं है तो मेंटली वो वीक हो चुका है, इमोशनली वो वीक हो रहा है, तो ये हमारे ये आसपास जो जो हमारे यहाँ पर सेंटर्स हैं जहाँ पे हम कैसे कहते हैं कि भी बच्चे की काउंसलिंग होती है, तो कॉलेज स्कूल इंस्टीट्यूशन के अंदर ऐसी काउंसलिंग के लिए भी बनाए होते हैं ताकि बच्चे को मेंटली और इमोशनली स्ट्रॉन्ग किया जाए, वो कॉग्निटिव हो, वो वहाँ अपने आइडियाज़ को भी इंटेलेक्चुअली सोच सके, सोशली एंड कल्चरली भी उसकी डेवलपमेंट हो। सोशली मतलब कैसे, अब मान लीजिए वो सोसाइटी में कहीं जा रहा है और वो किसी को भी देख कर डर रहा है क्योंकि वहाँ पर उसके लिए उसको यूँ लग रहा है कि भी मेरे लिए जो ये सराउंडिंग्स हैं ये अच्छी नहीं है, यहाँ पर मेरे को अब्यूज़ किया जा सकता है। अब वो जो अब्यूज़ है वो फिजिकल भी हो सकता है, वर्बली भी हो सकता है, क्या पता वो अपनी आसपास में ऑब्जर्व कर रहा है कि बच्चों को पीटा जाता है, बच्चों को गालियाँ निकाली जाती हैं, बच्चों को सेक्सुअली अब्यूज़ भी किया जाता है, तो वो ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर क्या सोशली किसी को मिलेगा जाकर बच्चा, ठीक है, तो मेंटली एंड इमोशनली कमज़ोर होगा। इसलिए उनकी mental and emotional and cognitive things को जहाँ पर वो सोच सकें, इंटेलेक्चुअली सोच सकें, इन चीज़ों को स्ट्रॉन्ग करना, ये इसके पास राइट है बच्चे के पास कि भी इन चीज़ों के लिए वो काउंसलिंग ले सकता है अगर लेना चाहे। एंड जो चिल्ड्रंस हैं इनके पास इक्वल राइट्स हैं सभी के पास। देखिए कोई भी बच्चे को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा कि भी तू इस रिलीजन का है इसलिए तेरे को ये राइट नहीं मिलेंगे, तू इस जाति से बिलोंग करता है तेरे को ये राइट नहीं मिलेंगे। सेक्स के बेस के ऊपर भी मेल फीमेल बच्चे के अंदर अगर हम कंपैरिजन कर रहे हैं भी मेल को तो हमने एजुकेशन ज़्यादा देनी है और फीमेल को एजुकेशन कम देनी है। ऐसे प्लेस ऑफ बर्थ के बेसिस के ऊपर मान लीजिए कोई बंदा नेपाल से हमारे यहाँ पर पढ़ने आया तो उसकी आंखें छोटी मोटी हैं तो हम उसको कह देते हैं चिंके रहे, तो ऐसी बात नहीं, बुली नहीं करना किसी को, मतलब ये बात है प्लेस ऑफ बर्थ के बेसिस के ऊपर, लैंग्वेज के बेसिस के ऊपर, डिसेबिलिटी डिसेबिलिटी के बेसिस के ऊपर। देखिए अगर डिसेबल है कोई पर्सन, मान लीजिए वो मेंटली डिसेबल है या फिर वो उसका उसकी लात नहीं है, वो फिजिकली हैंडीकैप है मतलब, एंड तो उसको हम ये नहीं है कि डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे कि भाई तू पढ़ नहीं सकता, भाई तू स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। देखिए आप देखेंगे तो आप जो हम ये देखते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स देखते हैं, इसके अंदर आपने देखा होगा कि भी एक तो स्विमिंग के कॉन्टेस्ट होते हैं जो उनसे लोग पूरे फिट हैं, और एक स्विमिंग के कंपटीशन उनके भी होते हैं जो जिनके हाथ पैर नहीं हैं तो वो भी तैरते हैं, तो उनको कहीं ना कहीं ये चीज़ एहसास दिलाया जाता है जो डिसेबल हैं कि भी आप भी इस देश का एक हिस्सा हैं, आप भी इस देश को, इस देश का नाम चमका सकते हैं, इस देश में भागीदारी डाल सकते हैं, आप इस देश के लिए वेस्ट नहीं हैं, सोशली इकोनॉमिकली आप इस देश को हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो बच्चे हैं इनके लिए भी देखिए मैंने वो तो एग्जांपल दिया है कि भी फिजिकली, अब बच्चों का भी होता ही है, गेम्स वगैरह स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं, स्कूल कॉलेजेस एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है वहाँ पर स्पोर्ट्स होते हैं, तो वहाँ पर भी बच्चों को स्पेशल राइट्स हैं कि भी ज़रूरी नहीं है अगर वो बच्चा हैंडीकैप है तो उसको आप स्पोर्ट्स के अंदर नहीं एंटर करने देंगे कि भी नहीं नहीं आपके चोट लग जाएगी। देखिए उनके लिए अलग से रेसेस वगैरह होती हैं। अगर कोई बच्चा व्हील चेयर के ऊपर तो उसके लिए व्हील चेयर रेस हो जाती है। अगर कोई बच्चा एक पैर है उसका और एक पैर नहीं है तो उसके लिए आ, कोई भी गेम हो सकता है जो भी वो गेम खेलना पसंद करे। बहुत तरह के गेम्स है जहाँ पर बच्चे को ये फील कराया जाए कि you are not a waste part of the society, you are also a part of the society and आप इकोनॉमिकली एंड सोशली हमारे देश को आगे बढ़ा सकते हैं। ऐसे जो चाइल्ड है इसका बेस्ट इंटरेस्ट देखा जाएगा डिसीजंस लेने के अंदर। मान लीजिए आपके पेरेंट्स हैं तो उनकी जिम्मेवारी बनती है कि भी वो एक अच्छे डिसीजंस लें आपकी लाइफ के ऊपर, क्योंकि आपके वो गार्डियन है, ठीक है। तो अगर बच्चा है तो उनके गार्डियन होंगे, तो गार्डियन है तो इसका मतलब कि भी वो आपकी लाइफ के डिसीजन लेंगे, पर ऐसे डिसीजन लेंगे जिससे आप आपकी लाइफ में कोई बुरा इफेक्ट ना आए, ठीक है। और ऑब्वियसली जो लेजिस्लेटिव बॉडीज़ हैं वहाँ पर भी कोर्ट्स ऑफ लॉ हैं या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ हैं या पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं या फिर कोई प्राइवेट सोशल रिलीजियस या फिर कोई कल्चरल इंस्टीट्यूशन है, ये भी अगर कोई डिसीजन ले रहे हैं बच्चे के फेवर में तो वो एक ऐसा डिसीजन लें कि भी जो उसकी लाइफ को अफेक्ट ना करे, लाइफ के अंदर आगे आने वाली लाइफ के अंदर अफेक्ट ना करें। और जो फैमिली है, यहाँ पर जो फैमिली का एनवायरनमेंट है ये जो है ये ऐसा होना चाहिए कि भी बच्चा जो है वो ग्रोथ कर सके, ग्रोथ कर सकें प्रॉपरली। उनको ये नहीं है कि भी बच्चों को उनसे पेरेंट्स से सेपरेट कर दिया जाए। अब अगर सेपरेशन जरूरी है, नेसेसरी है for the best interest of the child, then in that case that separation is valid. पर अगर उसको सेपरेट वैसे ही किया जा रहा है, या तो गवर्नमेंट ऐसा कोई लॉ लेके आ गई या फिर कोई जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन था उसने ऐसा कोई लॉ ले आया कि भाई हम तो बच्चे को अपने पास रखेंगे बस हमारे इसके देश के हित के लिए, तो वहाँ पर उसको सेपरेशन की नहीं किया जाएगा। ऐसा ऐसे डिसीजंस नहीं लिए जाएंगे जहाँ पर बच्चे को इलीगली सेपरेट किया जाए पेरेंट्स के, ताकि देखिए पेरेंट्स भी ज़रूरी हैं लाइफ के अंदर, क्योंकि पेरेंट्स के थ्रू आप बहुत चीज़ें सीखते हैं। पेरेंट्स ही आपके पहले गुरु होते हैं, टीचर होते हैं जो आपको बोलना चलना सिखाते हैं। ऐसे ही जो राइट्स हैं चाइल्ड के, इसके अंदर आती है राइट्स में कि भी वो एक डिग्निफाइड लाइफ जी सके, फ्री फ्रॉम एक्सप्लोइटेशन। देखिए अगर उसका मान सम्मान ही नहीं होगा, बेचारे को आते जाते को हर कोई थप्पड़ मार रहा है, गाली निकाल रहा है, उससे पैसे खोस लीजिए उसके पास मेहनत के, जो सोलह साल का हुआ उसने पैसे कमाने की कोशिश करी और किसी एक बंदा लफंडर टाइप आया, उसने मारा चमाट दो चार और उसको गालियाँ निकाल ली और पैसा ले गया। या फिर वो किसी दूसरी जात का है और मतलब कोई भी आप कह सकते हैं दलित समाज का है या फिर कोई चमार है, कोई जिसको हम जो हम वर्ड कहते हैं ऐसी ऐसी जो दलित समाज का है, तो उसमें हम क्या कहते हैं कि भी उस बच्चे को हम कह रहे हैं तू तो चमार है, तू तो ऐसा है वैसा है, मतलब लाइक बहुत सारी चीज़ें उसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, उसको हरास किया जा रहा है। तो वो क्या है, अगर आप उसको ऐसी ऐसी बातें बोलेंगे तो वहां पर उसके क्या है, डिग्निफाइड लाइफ को नहीं जी पाएगा। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी देखी जाएगी चिल्ड्रंस की। देखिए ये है बहुत ज़्यादा चीज़ जरूरी है safety and security of children, ताकि उन्हें सेव किया जाए from all kind of harm, abuse, negligent act हो गए कोई भी। अगर बच्चों के मान लीजिए बच्चा कोई हॉस्पिटल जा रहा है, वो कह रहा है जी मेरा चेकअप कर दो, मेरे एक्चुअली यहाँ पर चोट लगी हुई है, मेरे दर्द हो रहा है, तो वो बंदा जो है अथॉरिटीज़, जो हॉस्पिटल अथॉरिटीज़ हैं वो उसे नेगलेक्ट कर रहे हैं भी पहले अपने मम्मी पापा को ले गया फिर देखेंगे। किसी भी तरह का वॉयलेंस है बच्चे के ऊपर, मान लीजिए घर के अंदर किसी भी तरह का वॉयलेंस हो रहा है, बच्चा स्कूल से और उसको पकड़ के पीट दिया, ठीक है, अब्यूज़ हो रहा है उसके साथ, मतलब फैमिली में लड़ाइयाँ ही होती रहती हैं, तो वो भी एक अब्यूज़ है एक जो बच्चा रोज़ सहन कर रहा है। ऐसे ही किसी तरह का मान लीजिए माल न्यूट्रिशन है, माल न्यूट्रिशन मतलब उसको प्रॉपरली खाना ही नहीं मिल रहा खाने के लिए, या फिर उसके साथ मिसबिहेव किया जा रहा है, उसकी एक्सप्लोटेशन की की जा रही है। तो ये जो चीज़ें हैं ये सारी की सारी कहाँ इंक्लूड होती हैं, जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, स्कूल्स होते हैं, हॉस्पिटल्स होते हैं, फैमिलीज एंड कम्युनिटीज़ के अंदर उन बच्चों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनको हार्म अब्यूज़ किसी तरह का नहीं होना चाहिए। अब देखिए जो चिल्ड्रन हैं इनके पास अधिकार है कि वो अपने व्यूज़ दे सकते हैं किसी भी चीज़ के ऊपर। मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है कि भी पेरेंट्स प्रेफर नहीं करते बच्चों के व्यूज़ को भी, तू छोटा है तू रहने दे। पर अगर हम देखें तो देखिए फिर बाद में पेरेंट्स ये भी करते हैं कि भी तू कुछ करता नहीं, तू हमको बताता नहीं कुछ, तू हमारे अपने व्यूज़ नहीं देता। अब बच्चा व्यूज़ कब देगा? जब आप उसके व्यूज़ को एक्सेप्ट करेंगे। मान लीजिए बच्चे ने यूँ कह दिया पापा हम वहाँ घूमने चले, और पापा कह रहे थे नहीं हम तो जम्मू चलेंगे, और बच्चा कह रहा है नहीं हमको थोड़ा सा आगे जाना चाहिए, पीछे जाना चाहिए, आए बाएं दाएं जहाँ पे भी, और बच्चे के इस व्यूज़ को एक्सेप्ट नहीं किया और बच्चा हैप्पीली जा ही नहीं रहा है कहीं पर घूमने, उसका मुंह बन गया है कि भी मैंने नहीं जाना यार कहीं पर भी। तो ये जो चीज़ है यहाँ पर जो व्यूज़ है, अगर बच्चा अपने व्यूज़ दे रहा है किसी चीज़ के ऊपर तो उसके व्यूज़ को भी एक्सेप्ट करना चाहिए, उसके व्यूज़ के ऊपर भी गौर करना चाहिए, ताकि उस बच्चे को यूं ना हो, यूं ना फील हो कि भी वो इस सोसाइटी का पार्ट ही नहीं है, वो फैमिली का पार्ट ही नहीं है, उसके तो व्यूज़ को, उसके विचारों को तो कोई सुनता नहीं, उसके विचार तो बस ऐसे ही हैं। बाहर का कोई आठवीं पहला बंदा आपके पेरेंट्स को अगर विचार या कोई डिसीजंस दे देता है, सजेशन देता है कहीं पर, डिसीजन तो नहीं, सॉरी डिसीजन तो हम ही लेते हैं अपनी लाइफ के अंदर, पर कई बार लोग क्या है कि दूसरों के ऊपर छोड़ देते हैं कि भी तू बता भाई कैसे करना है मेरी ज़िंदगी के बारे में, वो अगला कहेगा मर जा भाई, वो अगला मर भी जाता है। ऐसे भी कई लोग हैं। पर जो यहाँ पर व्यूज़ हैं वो व्यूज़ ऐसे व्यूज़ हैं कि भी अगर बच्चा कह रहा है कि भी पापा आ, मैंने नॉन मेडिकल लेनी है, तो पापा कह रहे हैं नहीं कॉमर्स ले तू, कॉमर्स में अच्छा स्कोप है, तो बच्चे के जो व्यूज़ हैं उसको एक्सेप्ट नहीं किया तो बच्चा क्या फिर बाद में एक शांत माहौल में बैठना शुरू कर देता है। वो यही सोचेगा भी मेरी बातों को तो समझा नहीं जाता, सुना नहीं जाता, मैं तो यूं ही waste part of the society हूँ। तो ऐसा नहीं होना चाहिए बच्चों के साथ, उनके व्यूज़ को भी एक्सेप्ट करना चाहिए, उनके साथ बात करनी चाहिए, और बात ऐसी करें, बात उनसे पूछें भाई कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जो तेरे को अंदर ही अंदर खा रही हो, अंदर ही अंदर तेरे को, मान लीजिए तेरे को स्कूल में कोई बुली कर रहा हो और तुमको बता ना रहा हो और तू कह रहा हो भाई वो अपने व्यूज़ प्रकट कर रहा है अपने मम्मी पापा के सामने, और वो कह रहे हैं अरे कुछ नहीं होता, ये तो छोटी मोटी चीज़ें हैं, कई बार स्कूल के अंदर भी बच्चों के साथ सेक्सुअल अब्यूज़ हो जाता है। अगर बच्चा इस चीज़ के बारे में बताएगा नहीं, अगर उसको बता पूछेगा, अगर पूछ रहा है किसी चीज़ के बारे में कि भी आ, कोई भी चीज़ होगी, किसी भी चीज़ के बारे में, मान लीजिए वो अपने प्राइवेट ऑर्गन्स के बारे में, अपने अपने सेक्सुअल जो पार्ट्स हैं हमारे, जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स उनके बारे में बात करना चाह रहा है, या वो अपने व्यूज़ पर कट कर रहा है, तो माँ बाप यूँ कह दें अरे नहीं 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 ये कैसी बातें कर रहा है, गंदी बातें होती हैं, ऐसा नहीं होता वैसा नहीं होता, ठीक है। तो ये जो व्यूज़ पर कट करना है, अपने अपने विचार देना, वो उन चीज़ों को, तो ये चीज़ें जो हैं पेरेंट्स को भी देखनी चाहिए, एक्सेप्ट करनी चाहिए। इवन नॉट इन पेरेंट्स, मैं कहता हूँ सोसाइटी के अंदर भी अगर कोई बच्चा मान लीजिए किसी अंकल आंटी को पार्क में कह रहा है अंकल फूल मत तोड़ो, तो उसके व्यूज़ को एक्सेप्ट करो। ये नहीं कि उसको डांटने लग जाओ तू मेरे को सिखाएगा ये है वो, बच्चे के ऊपर आप प्रेशर बना रहे हो, आप उसको अब्यूज़ कर रहे हैं, ये गलत बात है। तो अपने बच्चों को अहमियत दें सोसाइटी में, स्कूल में, इंस्टीट्यूशंस में, जो भी हैं। कई बार इंस्टीट्यूशंस में क्या होता है, बच्चा अपने व्यूज़ दे रहा होता है, मैडम कहती है बैठ जा बैठ जा, ज़्यादा बन रहा है, ये वाली चीज़ें होगी, ये गलत बात है। बच्चे को बोलने दें। क्या उसके बोलने से ये तो है नहीं कि भी आपकी कोई दीवार ढहेगी या आपका घर टूट गया। अब बात ये होती है कि भी कई बार टीचर्स जो कह देते हैं भी छोटा मुंह बड़ी बात, अरे जब बच्चा अगर छोटा अगर बड़ी बात कर रहा है तो आप ये सोचें उसके अंदर ये गट्स हैं कि वो बात कर सकता है, वो एड्रेस कर सकता है अपनी प्रॉब्लम को। कई तो बच्चे ऐसे ही हैं जो घुट घुट के मर जाते हैं, सुसाइड कर लेते हैं, और सुसाइड भी वो करते हैं जो उनसे अच्छे खासे नंबर स्कोर कर रहे हैं। हमारे जैसे तो वीडियोस बना रहे होते हैं, मजे ले रहे होते हैं, लोगों को ज्ञान बांट रहे होते हैं। यहाँ पर जो चिल्ड्रंस हैं देखिए उनके पास ये भी राइट है। देखिए चिल्ड्रंस के व्यूज़ तो हैं ही हैं, स्पेशली लड़कियों के। मान लीजिए अब लड़की है कोई अपने व्यूज़ प्रकट कर रही है कि पापा मैंने तो ये गेम खेलना है, I want to play this kind of sport, या फिर वो अपने स्कूल में या कॉलेज में ये कह रही है कि भी सर मैंने फुटबॉल खेलना है, मैंने हॉकी खेलना है, ऐसा कोई गेम बता रही है, और उस लड़की के व्यूज़ को एक्सेप्ट ही नहीं किया जा रहा, तो वो भी यूं कहेगी कि भी मेरी कोई वैल्यू नहीं है सोसाइटी के अंदर। बस अब मान लो कोई लड़की अपने पापा को या मम्मी को कह रही है कि भी मैंने भी पढ़ना है, और वो कह रहे हैं नहीं नहीं तुम्हारा भाई पढ़ रहा है, तुम्हें क्या ज़रूरी है, तुम तो शादी करके जाओगे, तो वो कह रही है नहीं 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 मैं शादी क्यों करूं, मैं भी तो इस घर का हिस्सा हूँ, मैं भी आपको आपको सपोर्ट कर सकती हूँ इन फ्यूचर के अंदर। हाँ, तो वो जो चीज़ें हैं यहाँ पर, ये चीज़ों के अंदर जो बच्चों के व्यूज़ हैं उनको भी एक्सेप्ट किया जाए, देखा जाए। और ये जो व्यूज़ हैं स्पेशली जो मार्जिनल मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ हैं, जो कि S C S T communities हो गई, इनकी क्या होता है कि इनके घरों में लड़कियों के बारे में सुन, लड़कियों से कोई व्यूज़ या नहीं लिए जाते हैं, उनको कहीं इंटरेक्ट नहीं करवाया जाता सोसाइटी के अंदर, तो इसकी वजह से क्या हो जाता है कि भी वो अपने आप को खुलकर बता नहीं पाते, ठीक है, उनकी जो एज है, मैच्योरिटी लेवल है, वो बढ़ नहीं पाता है। तो इसलिए क्या है कि बच्चों के अगर हम व्यूज़ एक्सेप्ट लेते हैं, व्यूज़ को हम एक्सेप्ट करते हैं, उनको सुनते हैं, उनके राइट्स की हम हानि नहीं करते हैं, उनको हर एक तरह का जो राइट्स है वो अवेल करवा रहे हैं, तो उसके लिए क्या है, वो बच्चे उभर के आगे आते हैं। तो ये राइट्स हैं सभी के सभी, जो राइट्स बड़े लोगों हमारे पेरेंट्स के पास हैं वहीं के वही राइट्स बच्चों के पास भी हैं, सेम राइट्स हैं, बस बच्चे क्या हैं, अंडर द गार्डियन, उनके जो पेरेंट्स हैं वो गार्डियन हैं उनके, और वो सारे तरह के डिसीजंस लेते हैं। तो ये जो कन्वेंशन, जो ये चार्टर है, ये यही कहता है कि भी अगर आप कोई डिसीजंस ले भी रहे हैं बच्चों के प्रति, कोई भी स्कूल, एजुकेशन इंस्टीट्यूट या कहीं के भी जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं, पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं, कोई रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, अगर वो किसी भी तरह का डिसीजन ले रहा है बच्चे के हित में, तो वो ऐसा डिसीजन ले जो कि उसकी लाइफ को अफेक्ट ना करे, वो अपने चाइल्डहुड को अच्छी तरह इंजॉय कर सके, एक हेल्दी इन्वायरमेंट में पैदा पैदा तो हो ही रहा है, पैदा तो हेल्दी इन्वायरमेंट में होना ही चाहिए। इवन कई लोगों को ये फैसिलिटीज़ नहीं मिलती हैं, तो ये गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है कि वो ऐसे प्रोविजंस लेके आए फॉर द चिल्ड्रन जो पैदा होने वाले हैं या फिर पैदा हो चुके हैं, उनको प्रॉपर हेल्थ केयर सिस्टम मिले, एजुकेशन मिले, सारी चीज़ें मिले। सो आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, समझ आया हो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। अगर आपको समझ आया, पसंद आया, तो आपको मालूम है आपने क्या करना है आगे। लाइक डिसलाइक के बटन्स हैं, कमेंट के बटन हैं, सब्सक्राइब करने का बटन है, ये सब क्लिक कर लीजिए, जो भी करना है कर दीजिएगा। I don't ask for things. So thank you very much, have a nice day.